नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, चेहरे पे सिकन है, थोड़ी चिंताएँ हैं, चिंताएँ होना लाजमी है और टेंशन नहीं लीजिए, अभी सात दिन बचे हैं। सात दिन के अंदर यदि हम लोग रोज के बारह घंटे की पढ़ाई को गिने तो भी एक बहुत अच्छा समय रहता है। तो आप सब लोगों के लिए अभी भी समय है और आपको पता है कि युद्ध के अंतिम समय में बनाई गई रणनीतियाँ निश्चित तौर पर उसके विजय का कारण बनती है। अपन को चाहिए किसी भी कीमत पर विजय, और विजय के पताका को फहराने के लिए एक बेहतर रणनीति का, एक शानदार गाइडेंस का होना बहुत जरूरी है। अपने आंचल को भिगोती ही चली जाती है, जिंदगी गर रोई तो रोती ही चली जाती है। नेक काम में देर न कीजिए साहिब, देर होती है तो होती ही चली जाती है। बिना कोई देर किए, बिना एक सेकंड व्यर्थ किए अब हम चलते हैं रणनीति की ओर, क्योंकि आप लोगों को पता है किसी भी बड़े चक्रव्यूह से निकलने के लिए अपने अंदर निष्ठा होनी चाहिए, कार्य के प्रति समर्पण होना चाहिए। तो आप लोगों के लिए कुछ सवाल लेकर आया, कमेंट बॉक्स में लगातार कमेंट कर रहे हैं सर ये समस्याएँ हैं, वो है, ये है। अंतिम सात दिनों के अंदर क्या करें भैया तैयारी के लिए? अब सात दिन बचे हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि कोई बच्चा एकदम फ्रेशर आए और बोला सात दिन में कैसे करें bstc के एग्जाम को क्लियर, तो ये कोई सात दिन में क्लियर होने वाला एग्जाम नहीं है। परंतु आप लंबे टाइम तक तैयारी कर रहे हैं, पिछले एक डेढ़ दो महीने से भी पढ़ रहे हैं, महीने भर से भी पढ़ रहे हैं, और आपने काफी सारा सिलेबस को अपने गो थ्रू किया है कि भाई अच्छा अच्छा ये चैप्टर्स है, ये है, वो है। तो उस समय के अंदर उस पूरे ज्ञान को समेटना है और अंतिम समय में अपना जो पूरा जो चीजें कर रखी है ना उनको एकत्र करना है, क्योंकि आपको पता है किसी भी नई चीजों को पढ़ने से ज्यादा बेहतर है कि जो पढ़ा हुआ है उसको बार बार रिवाइज करे, क्योंकि अपन को इन सब चीजों को अपनी सेकेंडरी मेमोरी में भेजना है, प्राइमरी मेमोरी से सेकेंडरी मेमोरी में भेजना है। तो अंतिम सात दिनों में कैसे करें तैयारी, क्या करें और क्या न करें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये बहुत जरूरी है कि हम क्या करें और इससे भी ज्यादा जरूरी है क्या न करें। एक तो थोड़ा नेगेटिव लोगों से दूर रहें। नेगेटिव लोगों से दूर रहने का सेंस कि भाई ये नहीं हो सकता है, असंभव शब्द केवल मूर्खों के शब्दकोश में पाया जाता है, इसलिए चिंता ना करें, हो सकता है संभव, जरूरत है तो अपने दृढ़ निश्चय और हौसलों की, क्योंकि हौसलों से हर युद्ध जीते जाते हैं। और साथ साथ में टाइम टेबल कैसे बनाएं, और डर लग रहा है सर, डर लग रहा है ना, अच्छी बात है। यदि डर न लग रहा है तो वो खराब बात है। डर किसको लगेगा? जिसको उम्मीदें होगी। आपको उम्मीद है, उम्मीद क्यों है? क्योंकि आपने धरातल पे काम किया है, कॉपियाँ पेन लेकर बैठे हैं, तो डर लगना अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। एज ए ह्यूमन बीइंग हर किसी को डर लगता है, और डर लगने के साथ साथ अपने आप को पॉजिटिव रखना, मस्त रहना है, खुश रहना है कि असंभव कुछ भी नहीं है दोस्तों। और बिना रणनीति के लक्ष्य सिर्फ सपना है। रणनीति की बात करेंगे और मस्त रहना है। किसी भी तरह की टेंशन है मुझसे बात करो, आपके चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए और स्माइल के साथ अपने लक्ष्य की तरफ चलना चाहिए। अब देखिएगा सर इतने सारे सब्जेक्ट्स है, कैसे करें, सात दिन में कैसे करें? तो असंभव को संभव करना है और तैयारी को अंतिम धार कैसे दें, जो हमने पढ़ रखा है ना, उन पढ़े हुई चीजों को बार बार अब दोहराना है। जैसे कौन कौन से सब्जेक्ट ज्यादा पढ़े, देखिए भैया अब मैं सब बातों के ऊपर आऊंगा। और टेस्ट सीरीज जो हमारी है मॉडल पेपर, वो उनचालीस रुपए में पंद्रह मॉडल पेपर है। हमारे जो एप्लीकेशन है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, यदि वहां से आप जा सकते हैं और इसको भी ले सकते हैं। और फ्री नोट्स हमारे एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। भैया आपके लिए जो नोट्स है ना वो हमारे एप्लीकेशन यानी कि जो Pratigya Classes Jodhpur का ऐप है, जहां से इंस्टाग्राम डाउनलोड होता है, वहीं से प्ले स्टोर से हमारा ऐप डाउनलोड होगा और वहां से ले लेना आप। रोजाना एक मॉडल पेपर सोल्व करना सबसे पहला तो सर आप बताओगे वो हम मानेंगे, तो मैं बता रहा हूं आठ से ग्यारह बजे शाम के टाइम में हमारा एक मॉडल पेपर शाम को यूट्यूब पे रहेगा, उसको सॉल्व करना है। और इन तीन घंटों के अंदर आपके दो सौ प्रश्न होने चाहिए और टेस्ट अधिक से अधिक दे, जो पढ़ा हुआ है उनके टेस्ट दे। टेस्ट के लिए हमारा जो टेस्ट मटेरियल है वो आप लगातार उसको निकालिए। जितने क्वेश्चन ज्यादा करोगे अब उतना ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि थ्योरी पढ़ने का अब समय ज्यादा रहा नहीं है। साथ में पुराने पेपरों को सॉल्व करना, पुराने पेपर हमारे एप्लीकेशन में डाल रखे हैं, निःशुल्क भी है, कुछ पेड भी है, उनचालीस रुपए में भी है, फ्री में भी है, उसको आप देख सकते हैं। और साथ में रीजनिंग जो है उसके तीन चैप्टर है, रोज आपको सॉल्व करने हैं। सबसे पहली बात देखो, रीजनिंग के 50 में से अपन को 48 सवाल किसी भी कंडीशन में सही करने हैं। कब होंगे? जब आप अपन के दिन में तीन चैप्टर है, सात दिन का समय है, सात दिन के अंदर तीन चैप्टर प्रतिदिन से 21 चैप्टर होते हैं, इतने ही चैप्टर है अपने, तो आप लोगों को तीन चैप्टर के रोज के पंद्रह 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 सवाल लेने हैं, पंद्रह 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 सवाल लेने हैं। सवाल नहीं मिल रहे हैं, हमारे एप्लीकेशन के अंदर अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, ले लो, वहां से क्वेश्चन ले लो। तो तीन तीन आ, तीन चैप्टर को प्रतिदिन करना है, पंद्रह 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 सवाल करना है। और इन पैंतालीस सवालों को करने के लिए आपको एक घंटा देना है। और एक घंटा जो हमारे पढ़ रखे हैं ना, उनके जो भी टाइप्स है उन टाइप्स को एक बार वापस रिवाइज करना, क्योंकि अपन को सेकेंडरी मेमोरी में डालना, चीजों को ज्यादा से ज्यादा सेकेंडरी मेमोरी में डालना है। तीन चैप्टर रोज के करने, यानी कि रोज तीन तीन करोगे तो अपने पूरे हो जाएंगे। और साथ ही साथ में एक घंटा पुराने जो चैप्टर्स है उनको रिवाइज करना है, यानी कि अपन को रोज दो घंटे रिविजन के रूप में रीजनिंग को देने हैं। राजस्थान जीके का जो महासागर है वो अथाह है, उनमें ज्यादा नहीं पढ़ना अपन लोगों को। इतिहास के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे यूट्यूब पर सब करा रखे हैं, उनको पढ़ लो, वही परीक्षा में आने वाले प्रश्न हैं, उनको ढंग से पढ़ लो। भूगोल की भी पूरी सीरीज चला रखी है, प्रीवियस ईयर के अंदर जितने भी एग्जाम हुए राजस्थान के, आरपीएससी, आरएसएसबी, पीटीटी।
BSTC, उन सभी के अंदर आए हुए प्रश्नों का पूरा जखीरा हमारे पास पड़ा है, वो देख लो। कला व संस्कृति के भी प्रश्न हमारे यूट्यूब पे करा रखे हैं, कोई ढंग की एक किताब लीजिए, उसमें से सॉल्व कर लीजिए, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। उन सब में अपन को सरसरी शॉर्ट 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 अब देख लेना है, ज्यादा इसमें समय खराब करने की जरूरत नहीं है। राज व्यवस्था के सवाल कई बार ज्यादा जाते हैं, कई बार आते ही नहीं है, कई बार कम आते हैं। तो राज व्यवस्था की 12-13 घंटे की अपनी पूरी क्लास है, यूट्यूब पे डाल रखी है, लाइव फ्रॉम क्लासरूम डाल रखी है, उसको स्पीड बढ़ा लो, डेढ़ गुना दो गुना करके उसको देख लो, हो जाएगा। जैसे उसमें लिखाने का भी टाइम सर ने लिया है तो वो आपका टाइम बच के 5-6 घंटे में राज व्यवस्था आपकी कंप्लीट हो जाएगी। बस जरूरत है तो शानदार तैयारी की, सबकी प्लेलिस्टें बन रखी है, हमारे उस प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से देख लीजिए। रोजाना 2 घंटे आपको राजस्थान जीके को देने हैं, एमसीक्यू ज्यादा करने हैं और साथ ही साथ में आप लोगों को यह भी ध्यान रखना है कि भैया कौन कौन से सवाल ज्यादा इंपॉर्टेंट। जैसे इतिहास के अंदर बात करें तो प्रजामंडल हो गया, एकीकरण हो गया, भूगोल के अंदर राजस्थान का भौगोलिक विस्तार है, जो भूगोल आएगी ना वो पुरानी वाली आएगी, अभी वाली नहीं आएगी, तो टेंशन नहीं लेनी है अपन को। कला संस्कृति के अंदर हमारे मेले त्योहार, लोक देवता, लोक देवियां, इनके कौन कौन से संत हुए हैं, क्या मामला है, ये सभी आपको बार बार थोड़ा सा दोहराना है और इंटरेस्टिंग भी है, मजा आएगा, कीजिए। साथ ही साथ में शिक्षण अभिरुचि जो है, इनके मॉडल पेपर आप सॉल्व कीजिए। अब ज्यादा इसमें थियोरी पढ़ेंगे ना तो नहीं समझ में आएगा, आप मॉडल पेपर कीजिए और शिक्षण अभिरुचि में आप 50 में से 50 कर सकते हैं, बस उसके लिए जरूरत है तो पॉजिटिव रहने की। You have to be very positive, then you will answer every question. क्योंकि जब पॉजिटिव रहेंगे तो क्वेश्चन ऐसा ही आएगा कि क्लास का मॉनिटर किसे बनाना चाहिए। जब अपन को पता है कि मॉनिटर सबसे सिंसियर और समझदार बच्चे को बनाना चाहिए जिसमें नेतृत्व का गुण है, तो ये उत्तर ठीक है। वहां ऑप्शन आएगा हेडमास्टर साहब के टाबर को, सबसे बदमाश बच्चे को, तो अपन को थोड़ा सा पॉजिटिव रहना और पॉजिटिव तरीके से आंसर करना हो जाएगा। शिक्षण अभिरुचि इतना खतरनाक सब्जेक्ट नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप लोग किसी भी तरह से इनको 2 घंटे एमसीक्यू में दीजिए, आपका हो जाएगा। हमारे यूट्यूब पे आज से सीरीज चलेगी, उनको देखिए, वो महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण सवालों को डिस्कस किया जाएगा। टोटल 300 सवाल कराए जाएंगे, उनमें से कम से कम 30 से 35 प्रश्न सीधे परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ में शिक्षण अभिरुचि को कितने घंटे देने? 2 घंटे। सर हिंदी, हिंदी के लिए भैया आप लोगों को रोज 1.5 घंटे का समय निकालना है और इसके भी आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे आप लोगों को वर्ण विचार, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, यदि ये नियम आपको आते हैं कि अ धन अ बराबर आ होता है तो होता है, वो दीर्घ संधि का उदाहरण होगा तो होगा। वो कब आपके होगा? जब आप नियमों को पढ़ेंगे। सबसे सरल तरीके से हमारी हिंदी की पूरी क्लासें डाल रखी है। हिंदी की पूरी क्लासों को आप लोग टोटल 16 घंटे की हमारी थ्योरी क्लास है और आप यकीन नहीं करेंगे, इन 16 घंटे को आप लोग 2 की स्पीड से करके आप इसे मात्र से मात्र आप लोगों को बता दूं पांच छह घंटे में आपकी कंप्लीट हो जाएगी। पांच छह घंटे दो की स्पीड करके देख लीजिए। और इनके एमसीक्यू, टॉपिक वाइज एमसीक्यू, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, और आज हमारे जो वाक्य शुद्धि है, इन सभी के एमसीक्यू हो गए और अगले छह दिनों में सभी एमसीक्यू हो जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण परीक्षा की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण एमसीक्यू करवाए जा रहे हैं। जरूरत है तो शानदार तैयारी की डेढ़ घंटे का समय आप रोज दीजिए, हिंदी को दीजिए, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। इंग्लिश, सर इंग्लिश तो हमें आती नहीं है। भैया आना या ना आना, परीक्षा में तो आएगी। और आप लोगों को मैं बता दूं, आप कितने भी कमजोर हैं इंग्लिश के अंदर, पर इंग्लिश नियमों से चलती है। यदि आपको ढंग से टेंस आता है तो टेंस आएगा, तो एक्टिव पैसिव आएगा, रिपोर्टेड स्पीच आएगा, डिग्री है, प्रेपोजिशंस है, इन सभी डिटरमाइनर्स को ढंग से एक बार ही कर लीजिए, आपके 10 12 15 सवाल सही हो जाएंगे। रोज का आप एक डेढ़ घंटा इनको देना है, डेढ़ घंटा आपको इसको भी देना है। टोटली अपन लोगों को सभी सब्जेक्ट को एक बार धार देनी है, उसको रगड़ना है, कॉपी पेन लेके बैठ के बार बार दोहराओ, दोहराने से ही होगा, ऐसे बैठने से कुछ नहीं होगा। टाइम टेबल क्या रखें सर? भैया रीजनिंग को दो घंटे अपन को देने हैं रोज, एक घंटे के अंदर तो पंद्रह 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 तीन चैप्टर के सवाल, एक घंटे सभी टाइप्स के नियमों को पढ़े। राजस्थान जीके के दो घंटे, राजस्थान भूगोल, अर्थव्यवस्था, आपकी जो राज्य व्यवस्था, साथ ही साथ में इतिहास और कला संस्कृति के लिए दो घंटे ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यू कीजिए। और शिक्षण अभिरुचि के भी दो घंटा ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यू कीजिए। हिंदी इंग्लिश के लिए आपको तीन घंटे का समय देना है, डेढ़ घंटे हिंदी को। हिंदी के अंदर जो है आपका पूरा कोर्स है, यूट्यूब पे फ्री करवा रखा है, वो देख लीजिएगा। और साथ में एमसीक्यू के सभी सीरीज वाइज डाल रखे हैं, वो भी देख लीजिएगा, एक भी प्रश्न आपके बाहर जाएगा नहीं। इंग्लिश की भी दोपहर को रोज क्लास चलती है। एमसीक्यू प्रीवियस ईयर पेपर को ध्यान में रखते हुए नए एमसीक्यू बनाकर आपको परीक्षा की दृष्टि से सबसे मजबूत करने का कार्य हम कर रहे हैं। और रोज एक मॉडल पेपर रात को आठ से ग्यारह देना है और ये अपन को पूरा फोकस्ड होके करना है, क्योंकि ये की गई तैयारी आगे नई भर्तियों में भी काम आएगी। आप गुरुजी बनोगे ना, रीट के एग्जाम में भी काम आएगी। उससे पहले राजस्थान में 6000 पशु परिचर की वैकेंसी है, उसमें भी काम आएगी। मस्त रहो, स्वस्थ रहो, अपनी चेहरे की मुस्कुराहट बना के रखो, क्योंकि मुस्कान से कोई भी युद्ध को जीता जा सकता है। मेरे सभी साथियों, मेरे सभी टाइगर्स, मस्त रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति एकलव्य से निष्ठा रखिए। और निश्चित तौर पे वो कल आने ही वाला है जब आपके चेहरे पे मुस्कुराहट होगी, सर पर साफा होगा, गले में माला होगा, हम खुशी से झूम उठेंगे जब आपका सिलेक्शन होगा। मस्त रहिए और मिलूंगा मैं जल्दी आपसे वापस एडमिट कार्ड के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।